नोएडा के सेक्टर चौंतीस सामुदायिक भवन में उत्तराखंड समाज की ओर से श्रद्धांजलि सभा का आयोजन किया गया, जहां CDS जनरल बिपिन रावत, उनकी पत्नी मधुलिका रावत और बाकी छह ग्यारह वीर शहीदों को श्रद्धांजलि दी गई। ये रिपोर्ट देखिए।
कहते हैं कि एक योद्धा का दुनिया से चले जाना उतना ही शौर्य की बात होती है जितना कि शोक की बात होती है। 8 दिसंबर की वो दोपहर जब हमने अपने शूरवीरों को खो दिया। देश के पहले CDS जनरल बिपिन रावत, उनकी धर्मपत्नी मधुलिका रावत और उसके साथ अन्य 11 वीरों को शहीदी उस दिन ने देखी। तो ऐसे में आज नोएडा के सेक्टर 34 के सामुदायिक केंद्र में उत्तराखंड समाज नोएडा की ओर से एक श्रद्धांजलि सभा का आयोजन किया गया है। इस पर काफ़ी लोग हैं जिन्होंने यहाँ पर श्रद्धांजलि दी है। ये पीछे आप मेरे तस्वीरें देख सकते हैं जहाँ पर श्रद्धांजलि दी गई। ये मधुलिका रावत, उनकी धर्मपत्नी की तस्वीर, सबसे ऊपर CDS जनरल बिपिन रावत, इनके साथ ब्रिगेडियर लिद्दर साहब भी हैं और बाकी जो अन्य वीर जो हमारे शहीद हुए उनको आज श्रद्धांजलि दी गई है। ऐसे में कुछ लोग हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बातचीत करेंगे। अपना नाम बताइएगा और बताइएगा क्या कुछ कार्यक्रम था।
मैं एस पी चमोली, और ये जो कार्यक्रम था हमने शहीदों के नाम पे रखा हुआ था, क्योंकि हमारे देश में सबसे पहले जो CDS जनरल रावत हैं उनकी ये मृत्यु हुई है और ये आकस्मिक जो दुर्घटना हुई है ये बहुत बड़ा देश को एक बड़, बड़ा गंभीर है देश के लिए। और इसके लिए हम लोगों ने जितने भी हमारे शहीद हुए उनके लिए एक श्रद्धांजलि उत्तराखंड समाज नोएडा की ओर से रखी थी और उसके लिए हमने एक प्रोग्राम रखा था, क्योंकि देश सबसे पहले देश है और देश के लिए जिन शहीदों ने ये बलिदान दिया है उनका बलिदान ही हुआ है। अगर दुर्घटना दुर्घटना हुई है तो दुर्घटना भी देश के लिए ही है, उसके लिए हम लोग प्रोग्राम रखा था।
हालांकि CDS जनरल बिपिन रावत जो थे वो देश के योद्धा थे, लेकिन ऐसे में Uttarakhand में वो जन्मे थे, तो ऐसे में Uttarakhand से उनका एक अलग नाता था। क्या कहेंगे?
देखिए, हम लोगों का बड़ा सौभाग्य है कि वो Uttarakhand के मूल नागरिक थे और जिस तरह से Uttarakhand के लोगों की पहचान पूरे देश में नहीं विश्व में है कि वो बड़े ईमानदार होते हैं और सेना में अधिकतर आप देखेंगे जितनी भी लड़ाइयाँ, चाहे स्वतंत्रता आंदोलन हो और, और जो स्वतंत्रता के और जो आक्रमण भारत पर हुए, उनमें Uttarakhand के लोगों का जो बलिदान हुआ, वहाँ के लोगों ने जो उसमें अपनी वीरता दिखाई, वो समस्त विश्व जानता है, इसको आप भी जानते होंगे। और मैं भाई इतना ही कहूँगा कि भाई आज हम सब लोग अपने प्रथम CDS बिपिन रावत जी, उनकी धर्मपत्नी, उनकी समस्त टीम जो उस विमान में थे, उन सबको हम श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। यही मुझे कहना है।
देखिए, हालांकि ऐसा है कि योद्धा तो हमने खो दिया, लेकिन कभी जो शूरवीर होते हैं उनकी शौर्य गाथाएं कभी खत्म नहीं होती, बल्कि सदियों तक यूं ही चलती रहती हैं। सेना के आप पूर्व अधिकारी हैं, पूर्व तो नहीं लगाना चाहिए क्योंकि सैन्य अधिकारी तो जीवन भर अधिकारी ही रहता है, ठीक है। तो आज ये श्रद्धांजलि श्रद्धांजलि हाँ ठीक है, ठीक है, भूतपूर्व है।
नहीं, भूतपूर्व है, अभूतपूर्व है।
तो ये श्रद्धांजलि सभा का आयोजन था यहाँ पर उत्तराखंड समाज की ओर से, क्या कहेंगे इसको लेकर?
देखिए, बड़ा दुखद मिलन समारोह हो रहा है जिसमें कि हम श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं। इसमें हमारा एम सिर्फ ये होना चाहिए कि उनकी आत्मा, पूरी टीम की आत्मा को की शांति के लिए हम दो मौन रखें और उनके जो ये हैं पद चिन्हों को फॉलो करने की कोशिश करें।
चिन्हों को फॉलो करने की कोशिश करें और साथ ही देश सेवा का भाव जो है अपने मन में रखें। यहाँ दो मिनट का मौन रखकर उनको श्रद्धांजलि दी गई CDS जनरल बिपिन रावत जी को। इसके साथ ही ये कार्यक्रम की तस्वीरें जहां पर सामुदायिक केंद्र है, ये नोएडा सेक्टर चौंतीस में पड़ता है, जहां पर यहाँ पूरा कार्यक्रम था। यहाँ पर ऐसे में कुछ महिलाएं भी हैं जिनसे भी बातचीत करेंगे। ये मैम, श्रद्धांजलि सभा का जो आयोजन किया गया, इसमें आपने श्रद्धांजलि दी है CDS जनरल बिपिन रावत, उनकी धर्मपत्नी और साथी जो ग्यारह अन्य शहीद हुए हैं हमारे वीर जवान, क्या कहेंगे इसको?
मैं इसमें बस यही कहना चाहती हूँ कि मुझे बहुत ज़्यादा दुख हुआ है इस चीज़ का। जिस दिन ये खबर हम लोगों को आई थी उस दिन बेसिकली हम लोग सभी उत्तरांचल समाज से हैं और मैं भी वहीं से बिलोंग करती हूँ। ये न्यूज़ जब हमारे पास आई थी तो मुझे ऐसा लगा कि पता नहीं मेरे घर का क्या ऐसा दुखदाई क्षण आज आ गया है, क्योंकि जिन जो हमारी आने वाली भावी पीढ़ी के लिए एक इंस्पिरेशन है, अभी भी इंस्पिरेशन इंस्पिरेशन हमको उनसे मिलती है, बट बड़ा एक आ, हमारे जो देश को एक बहुत ज़्यादा क्षति हुई है, इसकी भरपाई करना अपने आप में बहुत बड़ा मुश्किल कार्य होगा। हालांकि ये पोस्ट फिर निकाल दी जाएगी, बट द थिंग इज़ इतने महान योद्धा, इतने कर्मठ इंसान जो हमें हमारे आगे से आज चले गए हैं और उनकी धर्मपत्नी चली गई, उनके साथ और सैनिक चले गए, उसका बहुत ज़्यादा दुखदाई क्षण है और इसको भरपाई करना शायद हमारे लिए बहुत मुश्किल होगा। मैं यही कहना चाहती हूँ कि आज हम लोग उसको याद करें और प्रभु से हमारी यही कामना है कि उनको अपने श्री चरणों में स्थान दे। जय भारत, वंदे मातरम।
CDS जनरल बिपिन रावत जी, जो कि आठ दिसंबर को आपको बता दें कि हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था, तमिलनाडु के कुन्नूर का मामला था। नीलगिरी का जो फॉरेस्ट है, नीलगिरी का जो जंगल है, उसके ऊपर बताया जा रहा था कि कुछ टेक्निकल खामियां थीं या फिर मौसम को लेकर कुछ ऐसी चीज़ें हुई जिसको लेकर ये हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ। M I one seven V five helicopter था जिसको वहाँ पर क्रैश हुआ, जिसके बाद CDS जनरल बिपिन रावत और उनके साथ उनकी धर्मपत्नी जो उस वक्त हेलीकॉप्टर में मौजूद थी और उसके साथ अन्य वीर शहीद हो गए। तो इसको लेकर आज ये श्रद्धांजलि सभा का आयोजन सेक्टर चौंतीस नोएडा में किया गया उत्तराखंड समाज की ओर से, जिसको हम यहाँ पर आए और हमने जानने की कोशिश की कि किस तरीके से आज भी उत्तराखंड वासियों के दिल में उत्तराखंड बसता है। और ऐसे में जब CDS जनरल बिपिन रावत का उत्तराखंड में जन्म हुआ था, उनका जन्म स्थान उत्तराखंड था, तो ऐसे में यहाँ पर एक अलग ही दुख, अलग ही भाव विभोरना, अलग ही संवेदनाएं नजर आती हैं। कैमरामैन सरताज से मैं कावेंद्र चौहान, न्यूज़।